हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel smart engineer पर। मेरा नाम है राधे और मैं आज surveying सब्जेक्ट से related chain and tape survey के ऊपर एक नया टॉपिक लेकर के आया हूं। अगर आपने अभी तक हमारे पिछले वीडियो ना देख रखे हो तो जाइए जाकर के देखिए, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में रहे हुए Bell icon को प्रेस कर दीजिए, जिससे आने वाले हमारे सारे लेटेस्ट वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की टॉपिक की शुरुआत करते हैं। आज का टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टिंग है, इस वीडियो को लास्ट तक देखिए। चलिए फ्रेंड्स, आज का टॉपिक लेते हैं। आज का टॉपिक है हमारा methods of setting out right angle. जी हाँ, हम राइट एंगल किस तरह से सेट करते हैं उसका मेथड आज हम जानेंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, तो आइए, जी हाँ, पहले समझते हैं राइट एंगल क्यों सेटिंग करना पड़ता है, कहाँ पर क्या जरूरत पड़ती है सर्वे में। जी हाँ, पहले हम इसको ही समझ लेते हैं, क्योंकि पहले जब तक हमारा मेन मुद्दा अगर क्लियर ना हो तो हमें कोई भी कोई टॉपिक लें या फिर कुछ भी लें तो समझना बेकार है। तो जी हाँ फ्रेंड्स, हम समझते हैं। पहले मान लीजिए हम कोई भी सर्वे कर रहे हैं, मान लीजिए एक पॉइंट से दूसरा पॉइंट ए से बी की तरफ हम सर्वे कर रहे हैं। जी हाँ, ए से बी की तरफ जब सर्वे करेंगे, ये हमारा चेन लाइन हो गया। जी हाँ, ये हमारा चेन लाइन हो गया। और इसके बाद मान लीजिए हमें कोई ऑफसेट लेना है, यानी सपोज that ये तो हमारा चेन लाइन हो गया कि इतने एरिया का हम सर्वे कर रहे हैं, तो इसकी सापेक्ष में या फिर इसके प्रोपोर्शनल में जो भी हमारी पॉइंट आएंगी उनको तो लेना पड़ेगा ही। मान लीजिए यहाँ पर कोई पेड़ है या फिर यहाँ पर कोई इलेक्ट्रिक पोल है या फिर यहाँ पर सपोज that कोई भी इंस्ट्रूमेंट या फिर कोई भी एरिया आता हो, पेड़ हो, बिल्डिंग हो, मतलब कोई भी आता हो तो उसका ऑफसेट हमें लेना पड़ेगा। तो जी हाँ, ऑफसेट लेने के लिए जिस पद्धति का इस्तेमाल करेंगे यानी जिस क्रिया का इस्तेमाल करेंगे वह सेटिंग आउट ऑफ कर्व का, ये सेटिंग आउट ऑफ लाइन ही होगा। जी हाँ, किस तरह से करेंगे आइए देखते हैं। मान लीजिए हम इस एरिया पर गए और इसके ही पैरेलल में हमें इसका ये पॉइंट और ये पॉइंट का ऑफसेट निकालना होगा। तो इसके लिए हमें 90 डिग्री यानी यह, यह लाइन पैरेलल किस तरह से जाएगी हमें किस तरह से पता चलेगा। यहाँ पर तो हमें छोटा दिख रहा है, लेकिन जब हम ऑफसेट लेंगे, मान लीजिए मैं यहाँ से टेप मेजरिंग कर रहा हूँ और टेप मेजरिंग करके मैं यहाँ चला गया या फिर यहाँ चला गया, मतलब हमारा टेप कहीं भी जा सकता है। उसके लिए एक 90 डिग्री लेना पड़ता है। वो 90 डिग्री किस तरह से लेते हैं मैं भी समझाऊंगा। और इस तरह से यहाँ पर 90 डिग्री लेकर के, जी हाँ, यहाँ पर 90 डिग्री लेकर के यहाँ पर ऑफसेट लिया जा सकता है। उसी तरह अगर हम यहाँ पर भी 90 डिग्री ले लें, जी हाँ, तो यहाँ का भी ऑफसेट जो भी सामने रहेगा वो आसानी से लिया जा सकता है। ये मेरा दूर हो गया, मान लीजिए अगर यहाँ पे होता, जी हाँ, कुछ इस तरह से, तो इस तरह से इसका भी लिया जा सकता है। जी हाँ, ऑफसेट लेने के लिए 90 डिग्री का यूज किया जाता है और प्लस जो भी इंस्ट्रूमेंट है उनका यूज किया जाता है। तो आइए देखते हैं इसके बाद क्या कहता है हमारा थियरी। इसलिए हमारी 90 डिग्री यानी जो भी हमारा setting out of setting out right angle है उसका जरूरत पड़ता है। समझ गए। अब आगे चलते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, The methods of setting out right angles are, जी हाँ, यहाँ पर क्या कहता है कि कितने प्रकार से मेथड है, आइए उसे देखते हैं। पहला हमारा आता है बाय मेजरिंग टेप। जी हाँ, हम मेजरमेंट, मेजर टेप के माध्यम से किस तरह से सेटिंग आउट ऑफ को करते हैं, setting out of right angle करते हैं, आइए उसे समझेंगे। और दूसरा हमारा दूसरा क्या कहता है बाय इंस्ट्रूमेंट। जी हाँ, इंस्ट्रूमेंट की मदद से हम किस तरह से करेंगे उसे भी समझेंगे। तो जी हाँ, हम अपना पहला लेते हैं। तो जी हाँ फ्रेंड्स, आइए हम पहले, पहले को समझते हैं। पहला हमारा क्या कहना चाहता है बाय मेजरिंग टेप। जी हाँ, मेजरमेंट के माध्यम से हम किस तरह से कर सकते हैं। तो in this method the Pythagoras rules is use. जी हाँ, हम अपने सातवें धोरण में आसानी से पढ़ चुके हैं, सातवीं कक्षा में, सातवीं क्लास में जो हमें सिखाया गया है पाइथागोरस का प्रमेय। पाइथागोरस का प्रमेय क्या था कि कर्ण का वर्ग का योग बराबर होगा शेष दो भुजाओं के वर्ग के योग के बराबर होता है। जी हाँ, किस तरह से, तो मैं ये समझाता हूँ। मान लीजिए हमारा कोई समकोण त्रिभुज है यहाँ पर। जी हाँ, यहाँ पर हमारा यह समकोण त्रिभुज ए बी सी लिया है जो यहाँ पर 90 डिग्री है। जी हाँ, यहाँ पर हमारा कर्ण इसका क्या होगा, ये हमारा ए सी। जी हाँ, ए सी का कहना चाहता है, जी हाँ, ए सी का स्क्वायर किसके बराबर होगा, ए बी और बी सी के स्क्वायर के बराबर। जी हाँ, A B square plus B C square के बराबर होगा। तो जी हाँ, इस मेथड का हम किस तरह से यूज कर सकते हैं, आइए हम समझते हैं। मान लीजिए अगर हमारा बी सी 4 है और हमारा ए सी 3 है, अब उसके बाद ए सी हमारा कितना आएगा, तो आइए इस फॉर्मूला के माध्यम से हम निकाल लेते हैं। जी हाँ, हमारा क्या कहता है यहाँ पर ए बी, ए बी हमारा 3 है और इसके बाद बी सी हमारा 4 है। जी हाँ, अब यहाँ पर 3 का स्क्वायर करेंगे तो जाहिर सी बात है 9 आएगा, और 4 का स्क्वायर करेंगे तो जाहिर सी बात है 16 आएगा। जी हाँ, और 9 और 16 को और ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, 9 और 16 को ऐड करेंगे तो यहाँ पर 25 हो जाएगा। जी हाँ, 25। अब 25 का यहाँ पर क्या कह रहा है, एसी स्क्वायर है। जी हाँ, ये पैरेलली नीचे उतरता आया और ये एसी का स्क्वायर, तो ए, जो स्क्वायर है ये इधर चला जाएगा। जी हाँ, एसी का एसी, अब ये अंडर रूट स्क्वायर आ गया तो यहाँ पर ये अंडर रूट हो जाएगा। जी हाँ, ये 25 हो गया। अब एसी इज इक्वल टू कितना बचेगा, 5। जी हाँ, क्यों, क्योंकि पच्चीस, पच्चीस का 5 का स्क्वायर कितना होता है, 25। उसी तरह यहाँ पर हम अंडर रूट में से 25 को बाहर निकालेंगे तो 5 बचेगा। जी हाँ, तो ये हमारा कितना हो जाएगा, 5 सेंटीमीटर। जी हाँ, क्या ये तो इस तरह से मान लीजिए हम इस तरह से इन सारे डायमेंशन को निकाल लेंगे अच्छी तरह से, और इसके बाद जो मैंने आपको यहाँ पर बताया, जी हाँ, ये वाली प्रक्रिया में मान लीजिए हमारा यह बेस मैं चार मीटर लूँ टेप मेजरमेंट से और इसके बाद मैं यहाँ पर तीन लूँ, जी हाँ यहाँ पर तीन लूँ और यहाँ से जो भी मेरा टेप जाएगा वो मेरा पाँच होना चाहिए। जी हाँ, मतलब यहाँ से मैं जीरो से स्टार्ट करूंगा और जहाँ पर मेरा पाँच आएगा और यहाँ पर मेरा ये भाग मेरा चार जाएगा, तीन जाएगा, जहाँ पर ये दोनों ज्वाइंट होंगे वहां पर मेरा राइट एंगल तैयार हो जाएगा। और इस माध्यम से यहाँ तक मेरा अगर यहाँ पर ज्वाइंट हो रहा है और यहाँ पे मेरा इतना दूर टेप सीधा जा रहा है, यहाँ तक मेरा टेप सीधा जा रहा है, तो इसके आगे भी मैं टेप लूंगा सीधा ही जाएगा। तो इस तरह से हम राइट एंगल यानी मेजरमेंट ऑफ टेप के माध्यम से आसानी पूर्वक हम ऑब्जेक्ट को ले सकते हैं। जी हाँ, अब हम आगे देखते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, इस टॉपिक को हम नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो में कवर अप करेंगे और आप उस वीडियो को अच्छी तरह से अटेंड कीजिए। और यहाँ तक का इसको यहीं पे स्टॉप करते हैं। Thank you and thank you so much for watching my video.